इस मुख्य पाठ्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। प्राचीन न्याय आधार इस विषय के अंतर्गत आचार्य का परिचय तथा परंपरा पर हम यहाँ चर्चा कर रहे हैं। पूर्व चर्चा के अनुसार हमने प्राचीन आचार्यों का अर्थात प्राचीन न्याय के परंपरा में सूत्रकार से लेकर न्याय सूत्र वृत्ति जो लिखे हैं विश्वनाथ पंचानन भट्टाचार्य, वहाँ तक हमने विषयों का प्रतिपादन किया है। इस प्रकृत पाठ्यक्रम के अंतर्गत तेरहवीं शताब्दी से लेकर वर्तमान तक जो नव्य न्याय की परंपरा है, उन परंपरा के अंतर्गत जो आचार्य आते हैं उनके संदर्भ में कुछ चर्चाएँ यहाँ आपने सामने हम प्रस्तुत कर कर रहे हैं। अगर देखा जाए, जब बौद्धादि दार्शनिकों का भारतीय संस्कृति के ऊपर प्रभाव प्रभाव पड़ने लगे, तब तेरहवीं शताब्दी में आचार्य गंगेशोपाध्याय ने एक न्यायशास्त्र की एक नई परंपरा की उत्पत्ति की, जिसका नाम है नव्य न्याय परंपरा। इस नव्य नव्य न्याय परंपरा के अंतर्गत प्रथम आचार्य के रूप में माने जाते हैं गंगेश उपाध्याय, जो कि तेरहवीं शताब्दी के हैं। यहाँ पर यह ध्यान देने का आवश्यक है, जो नव्य न्याय के परंपरा के जनक के रूप में गंगेश उपाध्याय को माना जाता है, वस्तुतः नव्य न्याय की जो परंपरा है, इनकी जो शैशव अवस्था है, वो शैशव अवस्था हमें उदयनाचार्य से दिखाई पड़ता है, क्योंकि जो नव्य न्याय में पारिभाषिक शब्द, प्रतियोगिता, अनुयोगिता इत्यादि शब्दों का प्रयोग होता है, वो शब्दों का प्रयोग आचार्य उदयन ने अपने न्याय कुसुमांजलि ग्रंथ में प्रतिपादन किया है, जो कि उसको हम नव्य न्याय के शैशव अवस्था के रूप में मान सकते हैं। परंतु प्रतिष्ठित विद्वान नव्य न्याय के रूप में आते हैं हमारे गंगेश उपाध्याय। आचार्य गंगेश ने तत्व चिंतामणि ग्रंथ नामक एक प्रकृष्ट प्रमाण परक ग्रंथ का ही प्रतिपादन किया है। नव्य न्याय एवं प्राचीन न्याय उभय परंपरा में यह भेद देखा जाता है। जो प्रमेय का जहाँ विस्तृत विवेचन होता है, वो ग्रंथ जो है प्राचीन परंपरा के अंतर्गत आते हैं, और जहाँ प्रमाणांश को लेकर विस्तृत विवेचन किया जाता है वो नव्य परंपरा के अंतर्गत आते हैं। ऐसा आचार्यों का, आचार्यों की मान्यता है।
उन तत्व चिंतामणि ग्रंथ में चार प्रमाण के बारे में ही विचार किया गया, जिसमें प्रत्यक्ष चिंतामणि, अनुमान चिंतामणि, उपमान चिंतामणि एवं शब्द चिंतामणि। प्रत्यक्ष चिंतामणि में मंगलवाद से प्रारंभ करते हुए अलौकिक सन्निकर्षवाद तक उन्होंने विचार किया है। अनुमान चिंतामणि में उन्होंने व्याप्ति से लेकर उन्होंने हेत्वाभास पर्यंत निरूपण किया है। उपमान चिंतामणि में उपमान विषयक एवं उसमें शक्ति सादृश्य को जो अतिरिक्त पदार्थ मानने वाले मीमांसक हैं, उनका मत का निराकरण का जो प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया को भी उन्होंने उपमान चिंतामणि में प्रदर्शन प्रदर्शन किया है। एवं शब्द चिंतामणि में शाब्दबोध के जो जो सामग्रियाँ होते हैं, उन सामग्री के संदर्भ में भी उन्होंने विस्तृत विवेचन शब्द चिंतामणि में किया है। परवर्ती आचार्यों ने तत्व चिंतामणि के ऊपर बहुत सारे टीका ग्रंथ लिखे हैं, जिसमें वर्धमान उपाध्याय अर्थात गंगेश उपाध्याय के सुपुत्र वर्धमान उपाध्याय ने चिंतामणि प्रकाश नामक टीका ग्रंथ का रचना की है। उसी तत्व चिंतामणि के ऊपर चिंतामणि आलोक टीका नामक एक ग्रंथ का प्रणयन आचार्य पक्षधर मिश्र ने चतुर्दश शताब्दी में ही निरूपण किया है। उसके बाद पक्षधर मिश्र के ही जो भाई हैं, उनके जो पुत्र हैं वासुदेव मिश्र, वो पक्षधर मिश्र के शिष्य भी रहे। उन्होंने तत्व चिंतामणि के ऊपर न्याय सिद्धांत सार नामक ग्रंथ का प्रणयन किया है। उसी चतुर्दश शताब्दी में मथुरानाथ तर्कवागीश ने सीधे तत्व चिंतामणि के ऊपर तत्व चिंतामणि रहस्य, उसको प्रकारांतर से तत्व चिंतामणि मयूख नाम के भी टीका ग्रंथ के रूप में हम जानते हैं। उसके बाद फिर आते हैं रुचिदत्तोपाध्याय, जिन्होंने चिंतामणि प्रकाश ग्रंथ का निरूपण किया। जब तत्व चिंतामणि के ऊपर इतने सारी टीका ग्रंथ उपलब्ध हुए, उसके बाद वेदांत के अर्थात अद्वैत वेदांत परंपरा के अनुयायी आचार्य धर्मराज धरीन्द्र जी ने तत्व चिंतामणि के खंडन परक एक तर्क चूड़ामणि ग्रंथ का प्रणयन किया। इनके प्रणयन के संदर्भ में वेदांत परिभाषा के मंगलाचरण में एक श्लोक प्राप्त होते हैं, जिनमें वो लिखते हैं, जेन चिंतामणो टीका दस टीका विभंजनी तर्क चूड़ामणि नाम कृता विद्वन मनोरमा। फिर तत्व चिंतामणि के ऊपर जो पक्षधर मिश्र ने जो आलोक टीका लिखी एवं उनके पुत्र जो तत्व चिंतामणि प्रकाश टीका लिखी, उनकी जितने प्रसिद्धि हमारे सामने नहीं आई है, फिर भी तत्व चिंतामणि के ऊपर रघुनाथ शिरोमणि के द्वारा जो लिखी गई दधिति टीका, वो आज भी समस्त भारतीय संस्कृति के सामने अग्रगण्य टीका है, जो कि दधिति टीका है। उन दधिति ग्रंथ के ऊपर रघुदेव न्याय अलंकार ने दधिति टीका नामक एक टीका ग्रंथ का भी उन्होंने प्रणयन किया एवं रामरुद्र तर्कबागीश ने तत्व चिंतामणि दधिति टीका करके एक ग्रंथ का प्रणयन किया। रुद्र न्याय वाचस्पति जो कि तत्व चिंतामणि दधिति प्रकाशिका टीका की संरचना की। जयराम न्याय पंचानन तत्व चिंतामणि गुणार्थ विद्योतन टीका की संरचना की। रामभद्र सार्वभौम ने दधिति टीका के नाम पर एक टीका ग्रंथ लिखी। कृष्णदास सार्वभौम तत्व चिंतामणि दधिति प्रसारणी नामक टीका की संरचना की। भवानंद सिद्धांत बागीश तत्वाचन तत्वचिंतामणि दधिति प्रकाश प्रकाशिका नामक टीका का संरचना की। वस्तुतः नव्य न्याय परंपरा में चिंतामणि के ऊपर जितने भी टीका ग्रंथ लिखी गई है, उसमें तीन टीकाएं प्रसिद्ध हैं, जिसमें एक दधिति टीका एवं तत्व चिंतामणि के ऊपर जो दधिति टीका है, उन दधिति टीका के ऊपर जगदीश तर्कालंकार के जागदीशी एवं गदाधर भट्टाचार्य के गादाधरी टीका अत्यंत प्रसिद्ध हैं। सोलहवीं शताब्दी में जगदीश तर्कालंकार ने तत्व चिंतामणि ग्रंथ के ऊपर जो दधिति ग्रंथ है, उन दधिति ग्रंथ के ऊपर उन्होंने जागदीशी टीका लिखी, जिसमें उन्होंने जो तत्व चिंतामणि के पंक्ति से जो स्वारस्य अनुपलब्ध है, उन अनुपलब्ध स्वारस्य का प्रकाशक जो दधिति टीका है, उन दधिति टीका का भी अत्यंत न्याय शैली के द्वारा परिभाषित जागदीश टीका में की गई है। उन जगदीश तर्कालंकार के जो स्वतंत्र ग्रंथ हमें प्राप्त होता है, वो शब्द शक्ति प्रकाशिका है। जिस शब्द शक्ति प्रकाशिका में वो स्वयं लिखते हैं, तर्कम तंत्रंच विदुषा विदुषाम तोषकारिका क्रियते जगदीशेन शब्द शक्ति प्रकाशिका। जिस ग्रंथ में केवल वैयाकरणों का नहीं, अपितु वैयाकरण से इतर मीमांसक इत्यादि जो लोग शब्दशास्त्र में रुचि रखते हैं, उन सबके मत को संकलन करते हुए न्याय के दृष्टि में उनका निराकरण एवं न्याय के दृष्टि में उसका यथार्थ विवेचनक परख यह ग्रंथ है। उसके बाद गदाधर भट्टाचार्य आते हैं। गदाधर भट्टाचार्य सत्रहवीं शताब्दी के हैं, जिन्होंने तत्व चिंतामणि के दिधि के ऊपर गादाधरी टीका लिखी है। उसके अवशेष में उन्होंने चौसठ वाद ग्रंथ का भी प्रणयन किया, जिसमें व्युत्पत्तिवाद, प्रामाण्यवाद, न्यायवाद, मुक्तिवाद आदि चौसठ वाद ग्रंथ का प्रसिद्ध है। स्वतंत्र ग्रंथ के रूप में उन्होंने पदार्थ तत्व निरूपण ग्रंथ का प्रणयन किया, जिसमें दिक्काल तत्व को उन्होंने खंडन करते हुए ईश्वर तत्व के अंतर्गत ही उनका प्रतिपादन किया गया। और न्याय वैशेषिक ग्रंथों के जो प्रकरण ग्रंथ हैं, उनमें तर्कभाषा इत्यादि आते हैं। इन आचार्य परंपरा के जो विशेष प्रतिपादक तत्व हैं, न्याय सिद्धांत मुक्तावली, तर्क संग्रह, तर्कभाषा, तर्क कौमुदी, तार्किक रक्षा, ये जो नव्य न्याय एवं वैशेषिक के परंपरा में जो सम्मिलित ग्रंथ है, प्रकरण ग्रंथ, उनका भी इसी परंपरा में आते हैं। बस इतने उपस्थापन करते हुए आप सबको धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद।